ये needle lace को मैं पर्ल से बनाने वाली हूँ, तो इसमें दो टाइप की पर्ल्स यूज़ हुई है, एक बड़ी और स्मॉल। तो आप कोई भी कॉम्बिनेशन में यूज़ कर सकते हैं। और रेगुलर needle यूज़ करेंगे जिसमें से इजीली पास हो सके हमारी पर्ल। और इसे अटैच करेंगे, कोई भी स्ट्रॉन्ग thread यूज़ करें। मैंने यहाँ पर thread अटैच कर दिया है। अब हमें 8 पर्ल्स ऐड करनी है। 8 पर्ल्स ऐड किए हैं, 8। अभी इसे अटैच कैसे करना है, इसे स्ट्रेट नहीं करना है, हल्का सा लूप बनाते हुए इस तरह से 1 फिंगर का गैप रखते हुए यहाँ पर इसे अटैच कर देंगे। अटैच करने के लिए इस तरह से मैं फैब्रिक में अंदर से इस तरह से डाल रही हूँ। अब ये अटैच हो गई है। अब फिर से मैं इसको बाहर निकालते हुए thread को, ये जो लास्ट है 8th Perl है जो, इसमें मैं needle को इंसर्ट करूँगी। और अभी यही सीरीज़ में इस तरह से हमें ऐसे ही लगाते जाना है। अब फिर से ऐसे ही 8 पर्ल ऐड करेंगे। अब फिर से 8 पर्ल ऐड किया है मैंने। अब फिर से फिंगर इस तरह से रखूँगी और इसे भी अटैच कर देंगे इस तरह से। और 1 में से हमें इस तरह से बाहर निकाल देना है thread को, और यही फॉलो करते हुए ये रो को कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। 8 beads मैंने ऐड कर दिए इस तरह से सीक्वेंस में। अब हमें बिग पर्ल को ऐड करना है, तो इसके लिए हमें सब अभी इसमें से 6 पर्ल में से बाहर निकलना पड़ेगा। 2 3 ग्रेजुअली इस तरह से धीरे धीरे 3 4 5 6 इस तरह से इसे एडजस्ट करके टाइट करेंगे। मैंने 6 पर्ल्स में से needle को बाहर निकाला। अब मैं बड़ी वाली पर्ल को ऐड करूँगी इस तरह से। बड़ी पर्ल ऐड हो गई है। अब यहाँ से काउंट करेंगे 1 2 3 4। यहाँ से इस तरह से देख सकते हैं आप कि यहाँ पर से 3 रहना है, तो यहाँ से भी 3 रहना है, तो फोर्थ के बाहर से निकालेंगे हम। बॉटम से काउंट करेंगे 1 2 3 और ये फोर्थ, तो ये फोर्थ के अंदर से इस तरह से निकाल देंगे।
ये इसके बीच में अटैच हो गई है। अब नेक्स्ट 2 पर्ल्स में से निकालेंगे। फिर से अब बड़ी पर्ल को ऐड करेंगे। अब सेम रिपीट करते जाएंगे। 1 2 3 4, फोर्थ पर्ल में से निकालेंगे, बॉटम से काउंट करेंगे 1 2 3 4। फोर्थ पर्ल्स में से निकालें और ये ऐड हो गई है। अब फिर से 2 पर्ल्स में जाना है, नेक्स्ट 2 पर्ल्स में हर बिग पर्ल के बीच में 3 पर्ल्स इस तरह से स्ट्रेट आते जाएगी। अब बिग पर्ल ऐड करेंगे, बॉटम से काउंट करेंगे 1 2 3 4, फोर्थ में से बाहर आएंगे, बिग पर्ल अटैच हो गई। अब इसके जो नेक्स्ट जो 2 पर्ल्स है वो 2 पर्ल्स में से निकालना है, फिर नेक्स्ट बड़ी पर्ल को ऐड करना है। तो इस तरह से कंटिन्यू करते हुए पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। 1 2 3 4। जब लास्ट पर्ल अटैच हो जाएगी तो उसके बाद हमें इसमें से निकाल देना है जितनी भी रिमेनिंग पर्ल्स रहेगी। एंड करने के लिए हमें जो रिमेनिंग पर्ल्स जो बचेगी इसमें से निकाल देना है और इसे not tie करके यहाँ पर इस तरह से अटैच कर देना है।